तो आज मैं करूंगी किचिन की खिड़की का ये शीशा साफ ये शीशा बहुत ही चिपचिपा और चिकना है और काफी टाइम से साफ नहीं हुआ इसकी हालत बहुत खराब हो रखी है आप खुद ही देख सकते हैं कितनी मोटी परत जमी हुई है इसमें ओईल की हमारी किचन मे साफ नहीं लगी हुई एकजेश फैन लगा है तो कुछ चिकनाई खिरकी पर भी आ जाती है तो इस चीशे को साफ करने के लिए किचन की ही दो चीजे चाहिए वह है विनेगर और खाना सोडा विनेगर कोई भी ले सकते हैं मेरे पास ब्राउन विनेगर था उसे लिया है देयार हो चुका है अच्छे से मिक्स करकर इसे हम डारेक्टली शीशे पर लगा देंगे बहुत अच्छे से अगर कम पड़े मिक्षर तो दुबारा से हम बना सकते हैं सिरका और सोडा हर किचन में मिल जाता है इसलिए बाजार से कोई भी चीज हमने इस्तमाल नहीं की ना म तरफ से अंदर भार अच्छे से कोट कर देना है किचन की खिलकी का जो कांच होता है इस पर बहुत चिकनाई जम जाती है जिससे साबुन या सर्फ से साफ नहीं होती इसके लिए अगर हम साबुन सर्फ यूज भी करते हैं तो बहुत महनत की जरूरत पड़ती है देकिन आपको ज्यादा महनत की भी जरूरत नी पड़ेगी बहुत आसानी से बहुत जल्दी ही इसके धब्बे छूड जाएंगे अब इस मिक्षर को हम लगा कर खिड़की पर छोड़ देंगे 10-15 मिनट के लिए उसके बाद हम सफाई स्टार्ट करेंगे बिना महनत के साफ करने के लिए आपको 10-15 मिनट छोड़ना पड़ेगा अगर सूप जाता है खिड़की के सीशे सूप जाते है तो हम उस मिक्षर को दुबारा से लगा के उसे रगणा स्टार्ट कर देंगे देखिए मैंने 10 मिनट छोड़के फिर से इस ग्लास को साफ करना स्टार्ट कर दिया है और देखें यहां पर मैं जहां जहां स्क्रब को रख रही हूं वहां बहुत ही आसानी से शीशा साफ होता चला जा रहा है चिकनाई बहुत अच्छे से छूटती चली जा रही है पहले मैं एक खिड़की के एक पार्ट को साफ कर रही हूं ताकि आपको फरक नजर आ जाए और यहां पर सिरफ मैंने दो चीजों को यूज किया कोई सावन वीम कुछ भी नहीं यूज किया तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से घर की ही चीजों से आप चिकनाई वाले बहुत ही स्टिक की सीशों को शाप कर सकते हैं टाइल्स भी साप कर सकते हैं अब चिकनाई हटाने के के बाद मैं यहां पर पानी का यूज़ कर रही हूं सिंपल पानी गरम बिल्कुल भी नहीं लिया नॉर्मल पानी लिया है और स्क्रब को दोने के बाद उसी स्क्रब से मैं इसके गंद को हटा दूंगी तो आप देख सकते हैं शीशा कितना साफ हो गया है बहार का भी नजर आ आप फरक देख सकते हैं दोनों खिर्कियों में इसलिए मैंने एक पार्ट साफ किया दूसरा नहीं किया आप खुद करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कितनी आसानी से ये चिकने सी से साफ हो जाते हैं बिना मैनत के थोड़ी सी तो मैनत करनी पड़ती है लेकिन ज्याद कि किया हमारा बिलकुल साफ हो चुका है आप दूसरा पार्ट देख सकते हैं वह साफ तो आप अपने अप लिए देख सकते हैं पर, आपको दिखाती हूं तो ये देखं़ा हमारी पूरी खिर की साफ हो चुकी है कितना साफ नजरा तो इस तरह से आप आसानी से अपनी खिड़की का अपनी किचन की खिड़की का चिप चिपा चिक ना सीशा साफ कर सकते हैं और बहुत ही कम महनत में बहुत ही आसानी से